नमस्कार दर्श्रकूब मैं हूँ शालनी सिंग और आप देख रही हैं NCERT का लाइफ ओनेन कारिक्रम स्वयम प्रभा के किशोर मंच चैनल पर और साथ ही आप जानते हैं कि आप एक आरक्रम देखते हैं NCERT के ओफिशल यूट्यूब चैनल NCERT ओफिशल पर भी किशोरा वस्था वो अवस्था होती है जिसमें बौधिक और शारिरिक विकास होता है ये वो अवस्था होती है जिसमें बच्चे बच्चपन से वैस्क बनने का सफर पूरा करते हैं जिसमें बच्चे अपने परिवार के अलावा एक बाहरी दुनिया से भी रूबरू होते हैं और ये बाहरी दुनिया के बहुत सारे सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव भी उनके उपर पड़ते हैं ये प्रभाव कई बार इतने ज़्यादा घातक होते हैं जिनका असर पूरी जिन्दगी उनके उपर रहता है बस यही कहते बनता है कि नाजुक ये जीवन का मोड क्यों दे उन्हें अकेला छोड राह कहीं ये भटक न जाएं बड़ी कठिन जीवन की होड उनकी इसी जीवन की होड की जद्दो जहत को आज यहां हम कुछ आसान बनानी की कोशिश करेंगे चर्चा करेंगे आज के हमारे विशे एक्स्पिरेंशल लर्निंग एक्टिविटीज इन अडॉलसेंस एडिकेशन और इस विशे पर ज्यादा प्रकाश डानने के लिए हमारे महमान डॉक्टर ब्रह्म प्रकाश SCERT हर्याना से आपको बहुत-बहुत स्वागत है इस विशे के बारे में तुम मैंने बता दिया और मैं चाहूंगी कि थोड़ी सी विस्तार पूर्वक जानकारी आप हमारे दर्शकों को उसके बारे में दे हैं जरूब देखी सालिनी पि हमारी अक्टिविटी इस तरह से रिफॉम की गई हैं इस तरह से हमने बनाई हैं ताकि बच्चे किसो रवस्ता में जो भी परिवर्तन होते हैं चाहिए वो सारे रिक बदलाव हो चाहिए वो मानसिक बदलाव हो उनको ठीक से हो समझ सके और इन फ्यूचर जो चुनोती हैं के सामने आने वाली हैं चाहिए योन दुर्वेवार है चाहिए ड्रग अन सबस्टांस मिस्यूज है और चाहिए एचाई वी इन इफेक्शन है तो इन से पूरी तरह से वो बचे और एक अच्छा नागरिक बनते हुए देश के विकास में अपना योगदान देश के जी जी इन जी जो एक्टिविटी है ने केवल की सोरह वस्ता से संबंदीत रखी हुई है हमने इसमें हमने ग्रामीन परिवेश से भी बच्चे को जोड़ा है बच्चे की जो इन फ्यूचर मतलब केरियर डिवलपमेंट में या केरियर डिवलपमेंट की साथ-साथ जो इन कि बच्चा श्यूम उनका सोलिशन डूनने का परियास करें कि क्या इनका समाधान हो शकता है तो यह हमने इसमें परियास की यह बहुत अच्छा प्रियास मुझे नजर आ रहा है तो किस तरह की प्राब्लम सॉल्विंग एक्टिविटीज यहां पर आप करते हैं या आपने इसमें करी इतने सालों में आप बताते हैं कि आपने 12 साल से आप इस शेतर से जुड़े हुए हैं तो अपने कुछ एक एक्टिविएंस से हम से शेयर करें जी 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 यहां पर तीन चार एक्टिविटी हैं जो मुख्य रूक से हम करवाते हैं जी चाहे हमारी डॉल-प्ले ह है फोकडान से है एक हम मनिस्ट्री और पार्लेमेंट का युवा संसद परतियों गिता कराते हैं एक अभी पिछले दो साल से हमने युवा ग्राम पंचे थे यह एक मैंने अपने अनभव के आधार पर एक ऐसा मंच देने का परियास्किया है कि बच्चे के मन में जो भी विच कार हूं किसी भी तरह के हो प्राइमरी अब्जेक्टिवी है कि किसोरा वस्ता से संबंदित हूं वो इस मंच के उपर लेखे आए शेयर करें और जो चुनोती है उसका समाधहन करने का प्रियास करें तो क्या कौन-कौन से ऐसे मैथर्ट हैं जो आप यूज करके इन एक्टि पर्टिकुलर हम जब जहां से सुरुवात करते हैं क्योंकि यह जो पर्सनल इसू है इसमें बच्चा फस्ट उसमें इंस्टांस में अपनी बात नहीं रखता बहुत सी ऐसी हमारे सामने पर्टिकुलर एक-दो केस भी आए हैं कि बहुत समय काफी लंब डेर से दो साल तक ब तो प्रारंभीक स्टेज पर ही एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो जिस पर बच्चा रखे बताए उनको देर देर ना हो किसी भी तरह कि बच्चे के साथ तो इसके लिए हमने सबसे पहला हमने एक कारी कराम ही इसमें करते हैं कोशन बोक्स अक्टिविटी जैसे हम बाश्या में अ अधार पर हम यह जानने का परियास करता हैं कि क्या क्या समश्य हैं दूसरा हम टीचर की कपस्टी बिल्डिंग भी करते हैं ताकि वो बच्चों के साथ कमफर्ट रहें बच्चे के साथ एक फ्रेंडली वेभार रखें ताकि हमारे बच्चे के सामने कोई विद्यार्थियो ने पहले भी काफी रिशर्च की हुई है इस शेतर में हमने एक काफी बड़ा एक जिसे हम बेसलाइन सर्वे करते हैं इन हरियाना के गोर्मेंट स्कूलों में लगबग 33,460 बच्चों से हमने रस्पूंस लिया उनकी जो किसोर अवस्ता की स्थिति उसको जानने का परियास कि उसमें चाहिए उसके फैमिली बैग्राउंड है चाहिए उनकी बोडी इमेज है तो वहाँ पे कुछ में में बाते निकलके आई वो मैं यहाँ पे आपसे कुछ जरूर सेर करना चाहूंगा कि हमारे सामने जो फिलाल जो चैलेंज है वो यह है कि अभी भी हमारा किशोर अप हमारे लिए जो हमारी study आई है उसमें सबसे बड़ा challenge यह है कि हमारा जो adolescent है किशोर है वो व्यक्तिकत इशू को केवल 3-4% teacher के सामने लिए पा रहा है तो यह सबसे बड़ा हमारे लिए challenge है हम यह चाहते है कि कोई भी issue यदि उसे हो हमारा जो किशोर है वो teacher के प्रति comfort zone में ह प्रिजक कोई रुकावट ना हो उनके बीच में तो यह कि इस तरह का environment हो तो मैं समझता हूं कि जब भी चनोती है किशोर ववस्ता की वो आसानी से solution आपने कहा कि किशोर जो है teacher से या फिर अपने friend circle में ही share करते है अपनी problems किस-किस तरह की problems उनकी अक्सर देखने में आती है और क्या कारण है कि वो सिर्फ अपने दोस्तों से या teacher से ही बाइक तो जो बदलाव होता है पहले joint family होती थी तो हो सकता किसी से बच्चे को पता लग जाए चाहे वो physical जो changing है development है या emotional है तो वो कई पर बच्चे को पता नहीं होता या बच्चे को पता नहीं होता कि ये मेरे साथ हो है तो वो भी बताए कि वैसे तो हम ये courses कर रहे हैं कि समय से पहले ही हम किसोरों को mentally prepare कर दें कि ये बदलाव होते है इस तरह ही से होता है तो समझ जाए लेकिन फिर भी नहीं है तो teacher से जा के बात करें जी जी तो अगर हम बात करें कुछ एक life पहले तुम्हें जाना मैंने आपको बताया है कि हमने एक baseline survey कि है उसमें जो चैलेंजेबल पॉइंट है मैं केवल भी discuss करूंगा जो हमने जीन को challenge लिया है हमने बच्चे की जैसे physical growth के बारे में बड़ा simple सा question किया था क्योंकि अक्सर बच्चे अपनी body image से आप satisfy है या नहीं है तो 80% बच्चे ठीक हमारे जो body image है उन से satisfy है चाहे उनका color है चाहे उनकी height है चाहे उनका weight है वो satisfy है लेकिन 18.6% वो हमारे लिए challenge है कहीं नहीं कहीं वो जो कुछ उसने बनाया है वो unique है और हमारे लिए किस तरह की बातें देखने में आती है physical appearance क्या वो पतले है हाँ हाँ किसी के height का issue है किसी का color का issue है किसी का weight का issue है तो इनके अलग-अलग इसमें कारण है इसके अलावा भी आप हमारे साथ कुछ और data शेयर हाँ हाँ जैसे मैं teacher से कम share करते हैं तो यह हमारे सामने challenge है एक और यह है कि हमने बच्चों को क्योंकि यह बताया कि हमने किसोर अवस्ता से जुड़े तमाम पहलों को इस study में कवर करने का परियास किया था चाहिए growing up issue हो हो चाहिए आपके harassment के issue हो चाहिए आपके drug substance misuse हो चाहिए infection हो हम पूरा status जानने का परियास कर रहे था कि क्या हमारे किसोरों की स्थिति है ताके हम उनको और better यदि उनके सामने कोई challenge है कोई चुनोती है कोई समश्य है तो एक अच्छा और environment देश के और समय के से पहले ही उनके प्रती सचेत रहे है तो इसमें एक हमारे सामने एक और बात निकल के स परिसन में यहां पर आप से सेर करना चाहूंगा हमने बात यह के थे कि क्या कभी आपके साथ किसी ने जिसे forceful physical religion कहते है जबरती सारी समंद बनाने की कोई से तो क्या कभी आपके साथ हुई है इस पे हमारे काफी debate हुआ हमारा जो tool development team थी बच्चों की आप बात कर रहे है य निकल के आए कि भई यह हमें पूछना चाहिए तो हमारे किसोरों से हमें यह response मिला कि नहीं कि वो लड़कियों के साथ बलकि लड़कों के साथ भी sexual harassment होता है यह पहले भी एक दो study हुई है इस समंद में और हम भी यह मानते हैं और यह मानते हैं कि parents जो हैं लड़कियों के प अब चाहें लड़की हो यह लड़की हो दोनों ही तो मैं आप से जाना चाहूंगी कि इतनी तरह की समस्य हैं आपने बहुत तरह के सवाल शायद बच्चों से भी किये थे एक दो एक्जामपल अगर आप हमें देना चाहें तो उन बच्चों ने भी अपनी प्रतिक्रियाए अपने सवाल आप तक पहुचाएं हैं शायद आपने बता रहे हैं देखे देखे मैंने आपको बताया था कि यूआ ग्रम पंचयाद कारीकरम करते हैं मैं इसको थोड़ा सा यहां पे डिसकस करना चाहूंगा क्योंकि वह हमारा EC का एक हिसा है मैंने बताया था कि हमने किसोर यह हमने सब इस प्लेटफॉर्म के मादम से बच्चों को बदाने का परियास के है और इसमें बच्चे कुद करते हैं तो मैं जब इस करेकरम की सुरुआत हम करते है तो सबसे पहले हम टीचर्स को टेंडिनिंग देते हैं कि यह हमारा करेकरम है सब जो teachers को first direction यह होती है कि अपने surrounding में बच्चे के सामने particular यदि ग्राम पंचा है तो गाओं की जो भी समस्या है चाहे उसके घरे जो उनका अपना in house environment है वहाँ कोई उसको लग रहा है कोई भी challenge है किसी भी चाहे पर्सनल हो या घर से school आने में कोई भी समस्या है कोई चीर चा ठीक नहीं लग रहा है उसको लग रहा है कि teacher का behavior मेर परती ठीक नहीं कहीं उसको लगता है कि या कहीं क्या होता है कई वर teacher communication skill भी नहीं है तो हम इसको teaching learning में भी as a tool use करते हैं तो वो सभी समस्या है लिखके दे तो जो मैं आपको पर्सन दिखा रहा था वो उसी की एक कड़ी तो बच्चे कहीं ने कहीं अपने आपको secure feel नहीं करें सुरक्षित महसूस नहीं करते हैं चाहे घर से school आने का environment हो और जो भी समस्या हैं बच्चों ने observe कि क्योंकि हम यह चाहते हैं कि बच्चे समस्यां को observe करें पहचाने चाहे की सोरवस्ता की हो चाहे surrounding पी हो और कहीं ने क स्किल्स की बात करें जिसमें की problem solving और critical thinking और सके लाव inter-personal skills भी आते हैं तो क्या वो भी इसी का हिस्सा है बिलकुल देखी कि सोरवस्ता शिक्षा का एक life skill महतुपन हिस्सा है पार्ट वैसे तहम इसमें growing up issue लेते हैं HIV in sorry substance misuse लेते हैं HIV infection लेते हैं और substance misuse sorry life skill लेते हैं यह चा department health department के सहे उसे एक नया कैरिकर मनाया है जो जल्दी हमारे किसोरों के बीच में आने वाला है वो इससे और आगे है कुछ उसके स्वास्त को भी धान में रख्या गए तो यह सारा पार्ट उसमें add-on कर दिया गया है तो जीवन में life skill बहुत मेतुपन है जिस बच्चे के उनको enhance करने का परियास किया उनको एक प्लेट फॉम दिया है चाहे आपकी communication skill हो चाहे analytical skill हो चाहे आपकी interpersonal skill हो चाहे coping with stress हो चाहे coping with motion हो जितनी भी life skill है उनको कैसे enhance किया जाए वो in activity के माध्यम से हमने देने का परियास किया यहां पर हमारे पास एक video है जो हम life skill को लेकर देख सकते हैं और social issue भी इसमें उठाने का परियास किया कि कभी से हमारे यहां पर्दा पर्था चली आ रही है उसका भी हमने बच्चों ने बहुत अच्छे डंग से उसको यहां पर रखा है हम अपने दर्शकों को दिखाना चाहेंगे हमारे वीडियो भी है life skill को लेकर शायद व गुंगटो शरम लियाज के निसान नहीं होती है भाई कही बाई माफ करना ताओ जी शरम आखों में होती है और लियाज दिल से किया जाता है और ताओ जी साची साच बटाईयो आपकी एक्सरे मशीन पर्देवारी किस बहुने ना पहचान दी और कोण सा मेरा ताओ जी है जो बिना वहू का चारा देखे अपने बेटे ना भी आलाया हो सही बात है जब हमें हमारे अपने ही घर में विचारों के भिवैक्ति नहीं मिलेगी हम दुख सुक में साची नहीं बनेगी तो इस दुनिया के सामने क्या खाता रहेगी घर के कितने मुद्धी होते हैं जिन हम भी सला मसूरा करना चाहते हैं पर इस भूंगट की वजए से मन मसूस कर रह जाती है तो मुझे लगता है काफी कुछ इनोंने देखा है और लाइफ स्किल की इसी तरह की बहुत सारी अक्टिविटीज जो हैं और भी होती रहती हैं क्यूंकि हम बात कर रहे हैं लाइफ स् जैसे कि आपने हमसे बात करी ग्राम पंचायत के आपने बात करी थी कि युवा ग्राम पंचायत को लेकर आप हमें कुछ बता रहे थे मैं इसके बारे में थोड़ा सा जानना चाहूंगे फिर उससे जुड़ा हो हमारे पास एक वीडियो जो हमने अभी वीडियो देखी है ये भी हमारे युआ गराम पंचियात का ही एक वीडियो है, इनके माद्धम से नए के ओल लाइफ स्किल, बलकि शोशल इसू को भी समझने का परियाश किया है, कि हमारे समाजी क्या क्या चैलेंज है हमारे सामने, आपने इस वीडियो के माद्धम से देखा, जैसा मैंने आपक आया था, कि पहला हमारा ये होता है कि बच्चे प्रोब्लम को ले के आएं, टीचर्स का रोल होता है, उन प्रोब्लम के आधार पे उनकी स्क्रिप्ट राइटिंग करें, और फिर बच्चों को उनके लिए तैयार करके कि युआ गराम पजी पंचायत के माद्धम से उन इस को उठाने का परियास करें, इसके अलावा एक और भी हमारे दिमाग में एक आइडिया था कि बच्चे लोकल बोडी की एक्टिविटी को भी जाने, कि हमारी लोकल बोडी कैसे गाम करती है, ग्राम सभा का क्या रोल होता है, ग्राम पंचैत का क्या रोल होता है, क्योंकि मेरे अंडर में करीब डेड़ सो दो सो ग्राम पंचयत हैं, जिस तरह का यहां पर एक आइडियल ग्राम पंचयत, ग्राम सभा को परदर्सित किया गया, जिन मुद्धों को उठाया गया, शायद मेरी किसी ग्राम पंचयत में नहीं उठाया, और मुझे लगता है कि ग्राम पं प्रश्याओं को रखे कैसे सोल करा सकता है तो ये भी हमने उसमें थोड़ा सा बताने का परियास किया, इसमें एक्सपिरियंस लेर्निंग भी है, लाइफ स्किल एनहांस्मेंट भी है और बच्चे की उब्जर्विसन स्किल भी है बिल्कुल, और मुझे लगता है कि अपनी ब कोई भी समस्याती है तो तुरंट वो उसका शमाधान हो उसके बिल्कुल, तो ऐसा ही एक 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 जामपल यहां पर हम देखेंगे जिससे कि हमारे दर्श्रकों को जो की विद्यार्थी भी हैं और बच्चे, बाकि और भी बच्चे हैं, वो जानेंगे कि कैसे यहां पर वो बहुत ही बहते धंग से रख सकते हैं. आईए देखते हैं हमारा ये वीडियो. लोगों कर निकलना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है. इसने गळियों का पुरा हाल कर रहा है. चारों तरफ पाणी पाणी बड़ा पड़ा है. भारताओने लोग भी एक हैवे हैं भाईयो थरों गाउं है क्ता लाब है. चरपन साथ, हमारे गाउं में शकूल में बालकों का आना जाना मुश्किल हो रहा है. आती जाती गाटी उनका छीट मार जाए. और हमारे गाउं के बड़े बुड़ों का भी आना जाना मुश्किल हो रहा है. अब तो इसमें लालाल कीड़े और पैदा होने लगए जिसके कारण बेमारी फैल रही है और इस बाहर तो हमारे गाउं में ड्रेंगू के मरीज भी बहुत पाई है और मलेरिया के मरीज जग गिनती है नहीं है इसका भी समधान करवाया जाए आप आई ठीक कहरा है समस्टा तो बडिश है लेकिन हम सम मिलकर इसका समादान गूंडेगे बताओ गामभाशियो इसका कोई समादान धर पन साब पहले पाणी की निकासि का उची समादान करा जाए करःतो नालें इदरब दर से टुटी पडियाए इनके मरमत करवाई जाए और इनके सफाई करवाई जाए पाई नारी तुम्हें ठीक करा दूँगा पर यो पाणी जो थमबखेर रहे हो यो किज़े आएगो एको भी तुक समाधान करो इसका समाधान सरपांज करेंगे आप तो इसका समाधान भी हम सबने मिलके करना पड़ागा सरपांज साफ मेरे पास उसका एक समाधान है सरपांज साफ पहले तो मुझे माफ करना चोटी मू बड़ी बात पहले जो भाई यांप बैठ थेना मैं इंसे पूछना चाहता हूँ, कि यह जो पाणी ए, क्या अपने साथ लेखा है तुम भाई? ना भाई! लुष पंचने का सकते हैं पानी का अखाल पढ गया था सरकार ने गारडियाम मानी देज़-बेज़कर लोग का कित्यास भुजाए थी और यह जो सम्खूली मोटर से बैसों को नहलाथे हो गाड यह तो यह हमने एक इसके अलावा मेरा सवाल आप से यह है कि और यह जो लर्निंग है लर्निंग एक्टिविटीज जो है उनकी जिम्मेदारी क्या सिर्फ स्टूडेंट्स की है या सिर्फ टीचर्स की है या पूरी सोसाइटी की है देखे शालनिक यह तो यह हमारा कारी करम ऐसे तू काफी समय से चल रहा है जी मैं जिसे चुनोती ले रहा हूँ अपने लिए अपने लिए जो चैलेंज ले रहा हूँ यह है कि हम भी तक हम हर बच्चे को मैं यह समझता हूं कि हर किस ओरत तक हम नहीं पहुंच आगे एक न educational functionaries हैं हमारे शिक्षय अदिकारी हैं हमारे teachers हैं वो इसको ठीक डंग से implement हैं पहले ही चाह रहा हूं अभी मैं parents के उपर कोई इस तरह का अदाई तो नहीं डालना चाह रहा है इसके मादम से parents को तो मैं सिरफ इतना ही कहूंगा कि बच्चे को सुरू से उब्जरू करें और किसी भी समस्य में उसकी help करें कि किसी तरह का उस पर अनावशक दबाव ना बनाए ताकि कहीं ने कहीं बच्चे के उपर आगे psychological effect आए तो मैं तो parents को फिलाल तो यही कहना चाहू से इस शेत्र में हैं तो मैं जानना चाहूंगी कि सालों में तब में और अब में क्या बदलाव आया है अगर हम experiential learning की बात करें तो इसे क्या किशोर या किशोरियों के जीवन में बदलाव देखने को मिल रही है देखिए प्रारम की में तो इस विशे पर थोड़ा सा बात क करना हमारे टीचर ही बात करने के लिए तयार नहीं था शुरू में जब हमने वर्कशोप की शुरू में टीचर को बलाया मुझे अच्छी तरह याद है कि एक नेको का टूल किट आया था जो हमारा ही इसका एक पार्ट है जिसमें है चाहिए के ओपर जान कर तो रिप्रोट है लेकिन अब उच्णोती नहीं है लेकिन हमारा किसोर सुरू से जानने का परियास कर रहा है मैंने बताया कि हमारे इस्टेडिम 81 परशंट किसोरों नहीं यह कहा कि वो जानना चाहते है पूरी तरह से हमारा जो रिप्रोडूक्टिव सिस्टम या बोडी में जो भी परिव तो वो चाहते हैं कि उनको एक सही जानकारी मिले और चुए कि आज के इस यूग में मोड़ ऑफ कम forgivenication बहत फास्ट है हमारा social media है तो जरूरी है कि उसको सही जानकारी देजाए जरूरी है कि सही जानकारी मिले और सही जगह से मिले क्योंकि अगर उनको ये जानकारी सही जगह से नहीं मिलती है तो वो अलग अलग जगह उपर जाकर बेभी इनको गुम्राह करते हैं तो ये आपने बहुत अच्छी बात बताई है अब मैं जानना चाहूंगी कि टीचर्स का जो है वो किलेंजेज होते हैं कितना वो चाहिए रोल प्ले है चाहिए फोगडान से एक मैंने आपको पहले भी जे कर गया था यूथ पार्लियमेंट वो भी एक बहुत हमारी अच्छी बहुत अच्छी एक्टिविटी है मिनिस्ट्रियों पार्लियमेंट की है उसमें भी जो समयधानी करूब से जैसे क्वेसे क्व कराते हैं तो अच्छे यो जो कर अपने कानून बनाना है तो इस तरह का कानून बनाए जैसे अभी आपको जानकारी होगी कि 2012 में जो एक्ट बना है किस तरह से हमारे सामने के के case आये और ये protection of children from sexual offenses ये कानून बना और इस आपके मादम से मैं ये भी कहना चाहूंगा कि हर teacher और हर बच्चे teacher पहले इस कानून के बारे में जाने और बच्चों को किसोरों को समय रहते हुए aware करें कोई भी किसोर अगर जाने अन जाने में इस act के तहत यदि कहीं उसका behavior प aware कर दिया जाए कि कहीं भी उनका behavior है इस तरह का ना हो जो इस act के तायट रिस्की या punishable behavior माना जाए जिससे कि उनका जीवन जो है खराब ने जानकारी हो कि अगर वो ऐसा कोई भी काम गलब करने है बिलकुल उसे और मैं ये कह रहा हूँ कि teacher को भी पता क्योंकि इस act में हर teacher क responsibility fix कि या जिसके भी सामने वो जिसके साथ यह उन दुरभार हुआ है वो सिकायत अमने लेके जाता है या अपनी बात बताता है तो right platform पर उसकी सिकायत करने का दाई तो इस act किता है तो उसका बनता है बिलकुल बिलकुल मैं अब चलते चलते आप से जाना चाहूंगे क्योंक क्या संदेश देना चाहेंगे जिससे कि ना सिर्फ उन्हें इन एक्टिविटीज के बारे में जानकारी मिले अपनी किशुरा वस्था को बहतर ढंग से जीने का अवसर मिले बलके अपनी जंदगी को भी आगे जाकर सुधारने के नहीं रह में बिलकुल यह कहना चाहूंग पाकि अधर एक्टिविटीज उतना ही वो एक बहतर इंसान बनेगा उसका जो डिसीजन मेकिंग है वो अच्छा होगा confidence लेवल बढ़ेगा उसकी जितनी life skill है वो बढ़ेंगी और देश के विकास में अच्छा योगदान देगा तो मेरा उन्हीं यही संदेश है कि इस अव कि अभी मैंने एक कारिकरम में चला रहा हूँ राइस्टिस तरफे डिपार्टमेंट ऑफ सोचल जस्टिस का है उन्होंने एक प्लान ओफ एक्शन बनाया है कि कैसे हम अपने किसोरों को प्रारंभी का वस्ता में इस तरह का environment करें कि वो gateway जिसे हम कहते हम खुले ही ना उनकी का दबाव कहते हैं यदि हमारी इस activity में हमारे किसोर गुजरें तो उस दबाव को सहन करने की ताकत उनमें आते हैं वो उनको ना कहेंगे कि नहीं हम इसमें सामिल नहीं है तो यह इस तरह है कि हमारी activity जो NCR विसेश रूप से तो सारह मैं NCRT का या अभार पर कट करूँगा हम बिल्कुल इस तरह की activities अक्सर करते रहते हैं और बच्चों को जानकारिया देते रहते हैं आपसे भी हमें बहुत सारी जानकारी आज मिली है और मुझे लगता है कि हमारे दर्शकों को और हमारे किशोर किशोरियों को वेसके काफी लाब होगा बस चलती चलते मैं आपका किशोर मंच से वो हमारे जुडे रहें और अगर कोई उनका विशय वो चाहते हैं कि हम उस विशय को यहां पर डिसकास करें उस पर चर्चा करें तो वो भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं चाहे messages हो feedback हो या questions हो आप हम तक पहुँचा सकते हैं हमारे email id पर जो की है ciet.kishor.munch at the gmail.com फिल हाल के लिए शालनी सेंग को दीजी इचासत नमस्कार